हेलो दोस्तों, मैं रतनदीप, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Tim Ratan में। दोस्तों, अगर आप YouTube पर shorts video बनाते हैं और आपके shorts video पर व्यूज़ नहीं आते हैं, आपके वीडियो वायरल नहीं होते हैं या फिर आपके वीडियो पर व्यूज़ रुक जाते हैं, चाहे आपने कितनी भी अच्छी क्यों ना वीडियो क्रिएट की हो, उस पर अच्छे से टाइटल और टैग लगा के भी आपने YouTube पर अपलोड किया हो, फिर भी आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आते हैं, आपके वीडियो पर व्यूज़ रुक जाते हैं। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं आप जब भी YouTube पर shorts video upload करते हैं उस टाइम आप कुछ ऐसा मिस्टेक करते हैं जिसकी वजह से आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि YouTube पर shorts video upload करने का सही तरीका क्या है। अगर आप YouTube पर shorts video सही तरीके से अपलोड करेंगे तो आपके वीडियो पर व्यूज़ भी आएंगे और आपके सब्सक्राइबर भी जल्दी से बढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि जब भी आप कोई shorts video के लिए वीडियो शूट करते हैं तो आपको मोबाइल को हमेशा ऐसे वर्टिकल पकड़ के ही वीडियो को शूट करना है, और ना कि आपको हॉरिजॉन्टल ऐसे पकड़ के शूट करना है। ऐसे आप अगर आप पकड़ के शूट करेंगे तो आपका जो shorts video है वो क्रिएट नहीं हो पाएगा। तो आप जब भी shorts video के लिए कोई वीडियो शूट करें तो आप हमेशा मोबाइल को वर्टिकल ऐसे पकड़ के वीडियो को शूट करें। साथ ही जब आप वीडियो को एडिट करें उस टाइम आप वर्टिकल रेशियो को ही सेलेक्ट करें, यानी कि नाइन सिक्सटीन रेशियो को या फिर वन बाई वन रेशियो को ही सेलेक्ट करें, जिससे कि आपका जो shorts video है वो अच्छे से क्रिएट होगा। अब बात करते हैं कि YouTube पर shorts video upload करने का सही तरीका क्या है। तो उसके लिए चलिए YouTube को पहले ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर हमने YouTube को ओपन कर लिया है और वीडियो अपलोड करने के लिए आप यहाँ सबसे नीचे में आपको एक प्लस का आइकन मिलता है जिस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद हमारे पास यहाँ पास चार ऑप्शन मिलते हैं, create a short, upload a video, go live और गो लाइव टुगेदर। तो आपको क्रिएट ए शॉर्ट पे क्लिक करके कभी भी वीडियो को अपलोड नहीं करना चाहिए। इसका रीज़न यह है कि जब आप इस क्रिएट ए शॉर्ट से वीडियो अपलोड करते हैं तो आपका वीडियो shorts फीड में नहीं जा पाता, यानी कि बहुत सारे व्यूअर तक वो वीडियो नहीं पहुंच पाता, जिसकी वजह से आपका जो वीडियो है उस पर व्यूज़ नहीं आते हैं या फिर व्यूज़ रुक जाता है। तो आपको ये गलती कभी भी नहीं करना है। क्रिएट ए shorts पे क्लिक करके आपको shorts video upload नहीं करने हैं। मान लीजिए कि आप किसी वीडियो को तुरंत शूट करके, तुरंत एडिट करके और तुरंत ही उसे YouTube पर अपलोड करना चाहते हैं तो आप क्रिएट ए shorts पे क्लिक करके कर सकते हैं। अदरवाइज आप इसे अवॉइड ही करें, मतलब क्रिएट ए shorts पे क्लिक करके आप वीडियो ना ही अपलोड करें तो अच्छा रहेगा।
अब आ जाते हैं कि हमें जो वीडियो अपलोड करने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले आपको जो भी shorts video upload करने हैं उसे आप किसी दूसरे ऐप्स में जाकर वहां आप वीडियो को नाइन बाई सिक्सटीन रेशियो या वन बाई वन रेशियो में आप उसे एडिट कर लें। अगर आपको नहीं पता कि किस तरह से shorts video क्रिएट करते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पर मैंने एक पर्सनली वीडियो बना के रखा है कि shorts video कैसे क्रिएट करते हैं, तो आप वहां से जाके देख सकते हैं। अब वीडियो अपलोड करने के लिए आपको अपलोड ए वीडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करके आप अपने गैलरी से वो वीडियो को सेलेक्ट कर सकते हैं।
यहाँ पर हमने वीडियो को सेलेक्ट कर लिया है। सेलेक्ट करने के बाद आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट ध्यान जो देना है वो है आपका वीडियो का लेंथ। आपका वीडियो का लेंथ एक मिनट से कम का होना चाहिए, तभी वो शॉर्ट फीड में जा पाएगा। अगर वीडियो का लेंथ एक मिनट से ज़्यादा का हुआ तो फिर वो लॉन्ग वीडियो में चले जाएगा और आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आएंगे। तो आपको सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है कि जो भी आप shorts video YouTube पर अपलोड करते हैं वो हमेशा एक मिनट से कम का ही होना चाहिए। उसके बाद हमें नीचे में एक ऑप्शन मिल जाता है नेक्स्ट का, तो हमें नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है।
नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पर चार ऑप्शन मिल जाते हैं, साउंड, टेक्स्ट, टाइमलाइन और फिल्टर का। तो साउंड पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे कोई सा भी सॉन्ग ऐड कर सकते हैं। साथ ही आप यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे कुछ भी लिख सकते हैं। आपको कुछ ऐसा वर्ड लिखना है अपने वीडियो पर जिससे कि व्यूअर्स आपके वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें, कुछ ऐसा सस्पेंस वर्ड। तो यहाँ पर जैसे मैंने लिख दिया है वेट फॉर एंड, तो ऐसा व्यूअर्स को लगेगा कि ज़रूर लास्ट में कुछ सस्पेंस है, तो वो आपके वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करेंगे। तो आपको भी ऐसे कुछ सस्पेंस वर्ड अपने वीडियो पर लिख के सेट करना है। उसके बाद नीचे में ऑप्शन मिलता है टाइमलाइन का, जिस पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे टाइमलाइन सेट कर सकते हैं। उसके बाद फिर मिलता है हमें फिल्टर का ऑप्शन, जिस पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे कोई सा भी फिल्टर लगा सकते हैं। उसके बाद हमें ऊपर में एक ऑप्शन मिलता है नेक्स्ट का, जिस पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट कर लेना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद हमारे पास सब-, सबसे फर्स्ट ऑप्शन आता है कि हमारे वीडियो के ऊपर एक पेंसिल का आइकन बना हुआ होता है, जिस पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे फिर से एडिट कर सकते हैं। उसके बाद सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है आपके वीडियो का टाइटल। मतलब आप जिस भी कैटेगरी का वीडियो बनाते हैं, जैसे कुकिंग का वीडियो बनाए हैं या फिर टेक वीडियो बनाए हैं या फैक्ट वीडियो बनाए हैं, आप किससे रिलेटेड बनाए हैं वो आपको टाइटल में लिखना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पास मैंने इस वीडियो को इफेक्ट वीडियो बनाया है, तो यहाँ पास मैं लिख दूंगा इफेक्ट वीडियो कैसे बनाएं। इस तरह से आपको भी अपने टाइटल देने हैं। साथ ही आपको यहाँ पर टाइटल में हैशटैग youtube shorts और हैज shorts लिखकर इसे सेट करना है। ये दो चीज़ आपको ज़रूर अपने टाइटल पे लिखने ही लिखने हैं। उसके बाद हमारे पास नीचे में एक ऑप्शन आता है विजिबिलिटी का। तो जब भी आप shorts video upload करें तो आप इसे
पब्लिक करके अपलोड ना करें। अगर आप डायरेक्ट पब्लिक करके अपलोड कर देते हैं तो आपके जो वीडियो का रीच है वो बहुत लोगों तक नहीं पहुंच पाता है और आपका वीडियो पे व्यूज़ नहीं आते हैं। तो आपको जब भी आप वीडियो अपलोड करें तो आप अनलिस्टेड पे सेलेक्ट करके ही वीडियो को अपलोड करें, जिससे होगा ये कि जब आप वीडियो अपलोड करेंगे तो आपके वीडियो को शॉर्ट फीड में जाने में, प्रिपेयर होने में थोड़ा सा टाइम मिलेगा, जिसके बाद जब आप पब्लिक करेंगे तो आपका वीडियो ज़्यादा लोगों तक पहुंचेगा और ज़्यादा लोग आपके वीडियो को वॉच कर पाएंगे और आपके वीडियो पर ज़्यादा व्यूज़ आएंगे। तो अनलिस्टेड पे ही सेलेक्ट करके आपको अपलोड करना है। बहुत सारे लोग गलती करते हैं कि वो डायरेक्ट पब्लिक पे सेलेक्ट करके और वीडियो को अपलोड कर देते हैं, जिसकी वजह से उनका वीडियो पे व्यूज़ नहीं आ पाते हैं। अनलिस्टेड करके आपको वीडियो को अपलोड करना है और यहाँ पर से आपको मिल जाता है शेड्यूल टाइम का, तो इस पर क्लिक करके आप अपने वीडियो पे डेट और टाइम शेड्यूल कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपने 12 बजे वीडियो अपलोड किया है और आप चाहते हैं कि 4 बजे पब्लिश हो जाए तो यहाँ से आप टाइम शेड्यूल कर सकते हैं, जिसके बाद आपका वीडियो ऑटोमेटिक 4 बजे पब्लिश हो जाएगा और ज़्यादा लोगों तक वो वीडियो पहुँचेगा। अब यहाँ पर तीसरे नंबर पर आ जाता है ऑडियंस का, तो इस पर क्लिक करके आपको yes it made for kids और यहाँ पर दूसरा ऑप्शन मिलता है no it's not made for kids. तो आपको हमेशा no it's not made for kids पर ही सेलेक्ट करके वीडियो को अपलोड करना चाहिए। इससे फ़ायदा यह है कि आपने अगर yes it is made for kids पर सेलेक्ट करके अगर वीडियो को अपलोड कर देंगे तो आपका वीडियो जो है वो जैसे कार्टून वीडियो आता है, बच्चों वाली वीडियो आता है, तो उसी वीडियो के अगल-बगल आपके वीडियो को सजेस्टेड किया जाएगा यूट्यूब की तरफ से, जिससे कि बच्चे लोग आपके वीडियो को तो ज़्यादा देखेंगे नहीं और आपके वीडियो पर व्यूज़ नहीं आ पाएंगे। अगर आप no it's not made for kid पर सेलेक्ट करके वीडियो को अपलोड करते हैं तो आपका वीडियो सभी लोगों तक पहुंचेगा और जिसकी वजह से आपके वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएंगे। तो आपको हमेशा no it's not made for kids पर सेलेक्ट करके वीडियो को अपलोड करना चाहिए। उसके बाद नीचे में आ जाता है अलाउ कमेंट, तो इस पर क्लिक करके आप अपने हिसाब से इस पर कमेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं कि आप कमेंट को डिसेबल्ड रखना चाहते हैं या अलाउ करके रखना चाहते हैं या फिर आप रिव्यू करके कमेंट को देखना चाहते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ कमेंट को सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको वीडियो को यहाँ सबसे नीचे में आता है अपलोड ए शॉर्ट्स, इसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है और डायरेक्ट आपको अपलोड ए शॉर्ट्स पे क्लिक करके अपने वीडियो को अपलोड कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा वीडियो जो है वो अपलोड होने लगा है और ये ऑटोमेटिक अपने शेड्यूल टाइम पे पब्लिश भी हो जाएगा। तो दोस्तों आपको भी अपने वीडियो को इसी तरह से यूट्यूब पर अपने shorts video को अपलोड करना है।
तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए हेल्पफुल भी रहा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।